हेलो स्वेंट्स आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल चिर्यवाल क्लासस में सब्जेक्ट है अप्लाइड मेकेनिक्स और चेप्टर है मशीने और इस वीडियो में हम टॉपिक कवर करेंगे एन्पुट एनर्जी दथ उर्जा आउट्पुट एनर्जी उपलब्द उर्जा एड़ एफिशेंसी ओफ मशीन मशीन की दगस्ता तो सबसे बहले देखिएगा एन्पुट एनर्जी या दथ उर्जा दथ उर्जा इन्पुट एनर्जी किसी मशीन को दी गई उर्जा दथ उर्जा कहलाती है नाम से ही लिए रहे दथ उर्जा यानि मशीन को जो उर्जा दी जा रही है या किसी मशीन की जो इंपुट होती है वो उसकी इंपुट एनरजी कहलाएगी तो मशीन को दी गई उर्जा दख्थ उर्जा कहलाती है तो यदि मशीन के जो एफ़र्ट है पी है मशीन पर लगाया गया प्रियास पी तथा प्रियास दूरी यदि माल लिया कि मशीन पर जो एफ़र्ट लगाया जा रहा है वो तो कैपिटल पी है और जो एफ़र्ट पी है एफ़र्ट पी के द्वारा जो डिस्टेंस चली जा रही है दूर रिमूव कर रहा है वो बाई है तो उपलब दख्थ उर्जा और एंपुट एनर्जी हुझा है यही मशीन पर लगाया गया प्रियास गुणा प्रियास द्वारा चली दूरी अर्था इंपुट एनर्जी किसके वराबर हो जाएगी प्रियास एफ़र्ट पी और प्रियास द्वारा चली गई दूरी बाई के गुणनफल के इक्वल होगी उसके बाद बात आती है नेक्स्ट आउटपुट एनर्जी या उप्लद उर्जा आउटपुट एनर्जी या उप्लब दूर्जा मशीन द्वारा प्राप्त की गई उर्जा उपलग दूर्जा या आउटपुट अनर्जी कहलाती है यानि जो एनर्जी मशीन से मिली जो मशीन से हमें काम मिला वो आउटपुट अनर्जी और जो मशीन को हमने काम दिया वो इनपुट अनर्जी क्लियर तो आउटपुट अनर्जी मशीन द्वारा प्राप्त उर्जा आउट्पुट एर्जी या उपलत उर्जा कहलाती है तो मशीन द्वारा प्राप्त उर्जा उपलत उर्जा या आउट्पुट एर्जी कहलाती है यदि मशीन पर लगाया गया भाहर डबलू यदि मशीन द्वारा उठाया गया भाहर डबलू डबलू तथा भाहर द्वारा चली गई दूरी एक्स है तो उपलब दूर जाए या आउट्पुट अनजी बराबर हो जाएगा मशीन द्वारा उठाया गया भाहर गुणा भाहर द्वारा चली गई दूरी मशीन द्वारा उठाया गया भाहर तथा मशीन द्वारा चली गई दूरी के गुणनफल को उपलब उठाया या आउट्पुट अनजी कहते हैं तो मशीन द्वारा उठाया गया भाहर कितना है कैपिटर डव्लू और चली गई दूरी एक्स तो यह हो जाएगी आउट्पुट अनजी यह हो गई इनपुट अनजी कलियर मशीन को जो उट्चा दी गई इनपुट अनर्जी और मशीन से जो उट्चा मिली अगर X है तो आउट्पूट एनर्जी हो जाएगी या मशीन द्वारा उठाए गए बोज या भार और भार द्वारा चलेगी दूरे के गुणनफल के बराबर तो आउट्पूट एनर्जी हो जाएगी डबलो इंटो एक्स बात आती है efficiency of machine की machine की दफस्ता की देखेगा efficiency of machine तो machine की efficiency की बात करें है दफस्ता की बात करें तो क्या होती है दफस्ता output upon input यानी machine की उपलत उर्जा तथा दफ्त उर्जा के अनुपात को machine की दफस्ता कहते है तो machine की दफस्ता क्या हो जाएगी दफस्ता बराबर output energy उपलत उर्जा तथा input energy का अनुपात दफ्त उर्जा का अनुपात तो machine की efficiency उपलत उर्जा output energy और input energy दफ्त उर्जा का अनुपात होती है इसे हम eta से प्रदर्शित करते हैं इसे eta से प्रदर्शित करते हैं और जो efficiency होती है दफस्ता को हम प्रतिशत में ग्याद करते हैं यह प्रतिशत में प्रदर्शित क्या जाता है यह प्रतिशत में ग्याद हिया जाता है दक्स्ता को प्रतिशत में ज्यात किया जाता है तो देखेगा पहले तो इटा दक्स्ता उपलग दूर जा आउटपुट एनर्जी अपॉन इनपुट एनर्जी तो आउटपुट एनर्जी अभी हमने बात की आउटपुट एनर्जी W into X के बराबर होती है और input energy P into Y के बराबर होती है और प्रतिशित में बाद करें तो इंटू 100 प्रतिशार Efficiency लेकिन अगर इसको हम थोड़ा सा improve करें तो देखिएगा Eta is equal to W upon P गुणा 1 upon Y upon X into 100% तो देखिएगा W upon P किसके बराबर होती है Mechanical Advantage चुकि W upon P is equal to होता है M A के तो यहां हो जाएगा Eta is equal to M A और 1 upon Y upon X किसके बराबर होता है BR is equal to होता है Y upon X इसके पिछली वीडियो में हमने बात कि Mechanical Advantage और Velocity Ratio की तो Mechanical Advantage बोज अपॉन अफर्ट के बराबर होता है लोड अपॉन अफर्ट के बराबर होता है और Velocity Ratio प्रयास द्वारत चली दूरी तथा भाग द्वारत चली दूरी के अपात के बराबर होता है तो वही देखिएगा W upon P M A और Y upon X BR के एकपन हो गया तो M A into 1 upon BR into 100% या Eta is equal to हो जाएगा M A upon BR into 100% तो Machine की दक्षता की Definition की बात करें तो Machine की दक्षता की Definition क्या थी कि Output Energy और Input Energy की अनुपात को Machine की दक्षता कहते हैं लेकिन अगर जा हमने इसको Solid किया तो हम इसको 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 भी Defence laps राब हो कि öat तो आ और या 1945 तता भेंदसमात कि अनुपात को मशीन की दक्सटा कहते हैं यानि मशीन की efficiency एटा को हम यांत लापता बेगा onबात की अनुपात को मशीन की दक्सटा कहते हैं इस तरह भी define कर सकते हैं तो इस यह अम्हारों आमने टॉपिक coefficient कबने है, Input Energy, दत उर्जा Output Energy उपलग eux लाgen 냉त्यर रिखbuild हो Output Energy, Karl उपलग दूर्जा MATHE, मशिन दौरा लिख लें लिख लें लिख सबत्ते हैं Machine की डंठ्षबगन Output Energy अपान एन्पुट एनर्जी का जो रेशो होगा वो हमारा मशीन की दक्सता गया लाता है ओके, थैंक यू